होली की तेवहार को हम रंगो और उत्सा से मनाते हैं पर इस तेवहार से कुछ ऐसी भी भयानक चीज़े जुड़ी हैं जिनका जिक्र करना भी डरावना लगता है ये कहानी प्रीती की है प्रीती अपनी लाइफ के एक बहुत ही अनोखे पड़ाव पर थी अगले दो महीने में वो एक बच्चे को जनम देने वाली थी प्रीती और उसका हस्बेंट शोवित गुडगाओं के एक फ्लैट में अकेले रहते थे काम में बिजी रहने की वज़ा से शोवित प्रीती का पूरी तरह से ख्याल नहीं रख पाता था और इसलिए प्रीती ने अपनी प्रेगनेंसी के आखनी महीने अपनी मा के साथ रहने का डिसाइड किया होली से करीबन एक दिन पहले प्रीती अपने घर कैप से पहुची लोकेशन में कुछ प्रॉब्लम होने की वज़ा से प्रीती को घर के सामने वाली रोड पर उतरना पड़ा प्रीती के घर के सामने वाली रोट पर एक चौराहा था उस चौराहे को पार करते हुए प्रीती का पैर जमीन पर आटे के बने दिये पर जा लगा और वो उसके पैर से चिपक गया प्रीती ने उस पर जादा ध्यान नहीं दिया और घर चली गई पर घर के दर्वाजे पर पहुचते ही प्रीती ने जैसे ही घर की दहलीज पर अपना पैर रखा उसके पूरे शरीर में एक करेंट दोड़ा उसे एक जोर का जटका लगा और वो पीछे हो गई जब तक प्रीती कुछ समझ पाती उसकी माँ घर के गेट पर उसे लेने आ गई अपनी माँ को देखकर प्रीती बेहत खुश हो गई और वो उस जटके को नजर अंदास करके उनके साथ अंदर चली गई उसी राथ को प्रीती वाश्रूम जाने के लिए रात में उठी बैट से उठकर वो जैसे ही वाश्रूम की तरफ जाने लगी उसको पीछे से किसी ने जोर से धक्का मारा प्रीती उस धक्के से जमीन पर गिर गई और दर्त के मारे उसकी चीक निकल गई घर में सभी लोग जाग गए प्रीती ने जब ये बताया कि उसे किसी ने पीछे से धक्का मारा था तो घर के सभी लोग चौक उठे तभी प्रीती के पापा ने उसकी बात को टालते हुए कहा कि शायद अंधेरे में प्रीती जमीन पर पड़ी किसी चीज से ठक्रा गई होगी सब ने इस बात को मान लिया और सब लोग सोने चले गए अगली सुभा होली का तेवार था हर जगा रंग और उत्सा था घर के सभी लोग एक दूसरे को रंग लगा रहे थे जब प्रीती के बच्पन के दोस्तों को पता लगा कि प्रीती अपने पुराने घर में वापस आई हुई है तो वो भी उसके साथ होली खेलने के लिए वहाँ आ गए घर के बाहर प्रीती के चार दोस्त आ गए लेकिन उन चारों में से प्रीती सिर्फ तीन को ही जानती थी एक आदमी उसके लिए बिलकुल अंजान था पर प्रीती को लगा कि शायद वो उसके किसी दोस्त के साथ आया होगा उन सब ने एक दूसरे को रंग लगाना शुरू कर दिया उसी मस्ती के बीच वजनवी भी प्रीती को रंग लगाने आ गया प्रीती ने उसका नाम पूछा तो उसने कुछ नहीं बोला और सीधा प्रीती के गालों पर रंग लगाने लगा प्रीती को एकदम से महसूस हुआ कि वो आदमी अपने हाथों से सिर्फ रंग नहीं लगा रहा बलकि वो प्रीती के मूँ को मसलने की कोशिश कर रहा है प्रीती ने गुस्से में उस आदमी को पीछे धक्का मारा और जोर से चीखने लगी उसके चेहरे पर बहुत तेज दर्द हो रहा था सब लोग उसके पास एक खिटा हो गए प्रीती गुस्से में अपने दोस्तों से कहने लगी कि उनके साथ जो आदमी आया है उसने प्रीती के साथ बदसलूकी की है यह सुनकर सब धंग रह गए तभी प्रीती के दोस्त रवी ने उससे पूछा कि वो किस आदमी की बात कर रही है रवी ने बताया कि उनके साथ कोई चौथा आदमी नहीं था इस सुनकर प्रीती सुन पड़ गई उसे पूरा यकीन था कि उसने एक आदमी को वहाँ देखा था प्रीती इधर उधर उसे ढूनने लगी पर वो आदमी उसे कहीं नहीं मिला घर के बाहर अब इतना तमाशा बन चुका था कि प्रीती की माँ उसे घर के अंगर ले गए प्रीती बार बार पागलों की तरह उसी आदमी के बारे में बोले जा रही थी पृती की माँ ने उसे बिस्तर पर बिठाया और उसके लिए पानी लेने किचिन में पहुँची किचिन तक जाते हुए पृती की माँ के पास उसकी भतीजी श्रेया फोन लेकर आ गई और उन्हें एक वीडियो दिखाने लगी वीडियो में जो उन्होंने देखा उससे उनके होश उड़ गए वो वीडियो बाहर हो रही Holy Celebrations की थी और उस वीडियो में साफ साफ दिख रहा था कि प्रीती अकेली खड़ी हुई है और उसके गालों पर खुच से रंग लग रहा है यह देखते ही प्रीती की मा भागती हुई प्रीती के कमरे में पहुची तो उन्होंने देखा कि प्रीती का शरीर बिस्तर के उपर हवा में तैर रहा है यह देखकर प्रीती की मा बेहत घबरा उठी वो समझ गई कि जरूर प्रीती के उपर कोई काला साया आ गया है उन्होंने तुरंद शहर के जाने माने तांत्रिक को बुलवाया जब वो तांत्रिक महां पहुचा तो प्रीती उसे देख कर गुसे से चिल्डा उट गए प्रीती ने उसका गला पकड़ लिया और किसी अजीब भाशा में कुछ बढ़ बढ़ाने लगी तांत्रिक ने उसके उपर कुछ पाउडर जैसा फैका जिससे वो थोड़ी शांत हो दे और उसने तांत्रिक का गला छोड़ दिया शब घरवालों ने उसे पेट से बाँ दिया और फिर उस तांत्रिक ने अपनी जाड़ फूख शुरू कर रहा था वैसे वैसे प्रीती दर्द में चला रही थी तांत्रिक में प्रीती की फूरती से थोड़ासा कपड़ा फाड़ा और उसे जला दिया अब जैसे-जैसे वो कपड़ा चल रहा था, उसमें से नीला थुआ निकल ना लगा, परीती के चीखनी की अवाजे और तेज हुगें, परीती की लिए सह में सिक्थे, परीती को दर्भ में देख रहे थे, जैसे ही वो कपड़ा पूरा जल कर रात हुआ, परीती की चीखें भ पूरे साल की सबसे शक्तिशाली पूर्णिमा की रात होती है। और इस समय में बच्चों और प्रेगनेंट औरतों को सबसे ज़्यादा खत्रा होता है। ज़्यादातर लोग चौराहे पर काला जादू करके समान रख देते हैं। ताकि जब भी किसी का पैर उस समान पर पड़े, काली आत्माएं उन पर चढ़ जाएं। और उन्ही काली आत्माओं के जरिये वो अपने अधूरे काम करवा पाएं। प्रीती और उसके बच्चे की तो जान बच गई। पर प्रीती की दिमाग से ये खौफनाक किस्सा शायद ही कभी मिट पाए। इसलिए दोस्तों तेवहारों के समय चलते वक्त पैर कहां पड़ रहा है। इसका ध्यान जरूर रखना। इंडिया में होली एक खुशियों का तेवहार है। जहां सब लोग अपने दोस्तों और रिष्टेदारों को रंग लगा कर एक दूसरे की खुशियां सेलिबरेट करते हैं। लेकिन इंडिया में एक ऐसी जगा है जहां पिछले सौ सालों से लोगों ने होली नहीं मनाई है। ये कहानी जहारकर्ण में बसे दुर्गापुर गाउं की है। पर एक रोज होली के दिन उनके बेटे की मौत हो गई। तब से वो राजा पागल हो गया और पूरे गाउं भर में होली मनाने पर रोक लगा दी। कुछी सालों बाद उस राजा ने होली के दिन ही खुद को मार डाला और इस गाउं की परस्तितियां और बिगड़ गए। उस साल सूखा पड़ गया और कई लोग भुकमरी से मर गये। तब से गाउं के लोग होली का दिन उस गाउं के लिए अशुब मानते हैं और कभी होली नहीं मनाते। और तो और ये भी कहा जाता है कि उस गाउं में आज तक उस राजा का भूत भटकता है जो होली के दिन लोगों को बहुत सताता है। गाउं के लोग इस डर से सहमे हुए रहते हैं कि अगर उन्होंने राजा का कहा नहीं माना तो उनका भूत आके उन लोगों की जिंदगी नरक बना देगा कई साल पहले जब एक आदमी जो गाउं में नया नया आया था उसने गाउं वालों की बात नहीं सुनी और होली मनाने निकल पड़ा जिसके बाद वो उस गाउं में कभी नहीं दिखा कहते हैं उस राजा के भूत ने उसे खाई में धक्का देकर मार डाला उसके बाद से उस गाउं में होली ना मनाये जाने की परंपरा बन गई है जो आज तक चलती आ रही है आज भी होली आते ही इस गाउं में सन्नाटा चा जाता है जैसे किसी का मातम हो अरनव, रिशी और आकाश बहुत अच्छे दोस्त थे तीनों सेम कॉलेज में पढ़ते थे और कॉलिज से उन्होंने एक ट्रिप प्लान की थी खोली के चलते उन्हें कॉलिज से एक हफ़ते की छुट्टी मिली थी तो रिशी ने आगरा जाकर खोली मनाने का आइडिया दिया तीनों ही उस आइडिया को लेकर बहुत एकसाइटेड हो गए और होली मनाने के लिए आगरा के लिए निकल गए आगरा में अकसर होली का तेवहार बहुत ही जोरो शोरो से मनाया जाता है होली का तेवहार एक पूरे जलसे की तरह होता है अर्नव रिशी और आकाश होली से एक दिन पहले आगरा पहुचे और अगली ही सुभा सफेद कुर्ता पहन कर होली सेलिब्रेट करने आगरा की गलियों में निकल गए तीनों ने पूरा दिन बहुत एंजॉय किया होली खेलते खेलते उन्होंने ठंडाई समझ कर काफी सारी भांग पीली पूरा दिन रंगों से खेलने के बाद अब सूरज घलने लगा था और तीनों ही बहुत बुरी तरह ठक चुके थे अर्नव, रिशी और आकाश अब अपने होटल की तरफ वापिस जाने लगे थे पर कहीं न कहीं वो तीनों ही भांग के नशे में थे जिसकी वजह से वो वापिस जाने का रस्ता भटक गए थे अर्नव के कहने पर उन्होंने चलते हुए एक नया रस्ता ले लिया और उनमें से कोई नहीं जानता था कि उनकी ए गलती उन्हें कितनी भारी पढ़ने वाली है जहां आगरा की हर गली में शोर शराबा था वहीं वो नया रस्ता काफी सुनसान सा था वो तीनों बस उस पर चलते जा रहे थे चलते चलते उन्हें अपनी दाई ओर एक पुराना सा खंडर हुआ किला दिखा वो उसके सामने से निकल ही रहे थे कि तभी उन्हें खंडर के अंदर से कुछ अजीब सी अवाजें आने लगी रिशी ने ध्यान से सुना तो वो शोर असल में लोगों के हसने खेलने का था उस खंडर से ऐसी अवाजें सुनकर उन तीनों को काफी अजीब तो लगा और वो तीनों ही देखना चाते थे कि आखिर अंदर क्या हो रहा था वो तीनों उस खंडर की दिवार की पास जाकर खड़े हो गए वो दिवार एक जगा से थोड़ी सी तूटी हुई थी और अर्णव ने वहाँ से अंदर देखा तो उसके होशी उड़ गए उस खंडर के अंदर पचास से भी जादा लोग आपस में होली खेल रहे थे किसी को भी अपनी आखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था आखिर एक खंडर में सूरज ढलने के बाद इतने लोग होली क्यूं खेल रहे थे पर इस से पहले कोई कुछ समझ पाता अकाश उसी तूटी हुई दिवार से अंदर खुज गया और नाचते हुए उन लोगों के पास चला गया और सबकी साथ नाचने लगा उसके पीछे पीछे अन्नव और रिशी भी अंदर चले गए दोस्तों उन सबके नाचते नाचते उस खंडर के अंदर अचानक से अंधेरा चाने लगा जिसे एकदम से रात हो गई हो वही रिशी का पैर नाचते हुए फिसल गया और वो एक औरत से टकरा गया रिशी ने तुरंथ ही माफी मांगी पर वो औरत बस खड़ी होकर रिशी को गूरने लगी और देखते ही देखते सबी नाचते हुए लोग वहीं रुख गए और सिर्फ रिशी अकाश और अन्नव को गूरने लगे उस खंडर का महौल अब बहुत भ्यानक सा हो गया था इससे पहले कि उन तीनों मेंसे कोई कुछ कर पाता उस औरत का चहरा बदलने लगा बलकि वहाँ खड़े सभी लोगों का चहरा बदलने लगा और नीला पढ़ने लगा तभी रिशी के सामने खड़ी उस औरत की आखें सफेद हो गई गिसब देखकर उन तीनों दोस्तों की रुहु काप गई अकाश और अन्नव सीधा वहाँ से भागने लगे पर रिशी अपनी जगा पर ही रुका हुआ था वो उस औरत को सुन होकर देखे जा रहा था ऐसा लग रहा था कि जैसे रिशी एक पुतला बन गया हो अकाश ने उसे वहाँ से खीशने की कोशिश की पर रिशी मानों वहीं पर जम गया था अकाश ने उसे और जोड से खीशा और जो उस ने देखा उसे देख उसका दिल देल गया रिशी की आँखें भी सफेध पढ़ने लगी थी ये देखते ही अकाश ने रिशी का हाथ छोड़ा और वहां से भागने लगा अकाश और अन्नव दोनों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था वो जहां भी नजर डाल रहे थे वहां वो नीले पड़े लोग उन्हें भयानक सफेध आँखों से देख रहे थे वो बस कुछ भी करके उस खंडर से बाहार निकलना चाहते थे रिशी अब भी वहीं एक पुतले की तरह खड़ा था अरनव ने देखा कि जिस दिवार से वो अंदर आये थे वहीं बाहर जाने का एकलोता रस्ता था तो वो उसकी तरफ जाने का रास्ता डूँने लगा तभी कुछ ऐसा हुआ जिससे अरनव और अकाश की सांसे जम सी गई बहां पर खड़े सभी लोगों की हड़ियां चटकने लगी और वो धीरे धीरे अरनव और अकाश की तरफ भणने लगे उन दोनों की जान सूप चुकी थी उन्हें लगने लगा था कि उनके साथ कुछ बहुत ही बुरा होने वाला था पर तभी अरनव और अकाश ने मिलकर रिशी को वहां से कीचा और उसे अपने कंधे पर उठा कर वो दोनों उसी दिवार की तरफ भागने लगे जहां से वो तीनों अंदर आये थे बिना कुछ सोचे वो बस उस दिवार की तरफ भागते गए और उस किले से बहार कूद गए किले से बहार निकलते ही रिशी की आखें पहले जैसी नौर्मल हो गई और वो बही पर बेहोश हो गया इससे पहले कि वो कुछ समझ पाते उस खंडर से आग की लप्टे निकलने लगी और उस किले के अंदर मौजूद सभी लोग आग में जलने लगे वो भयानक नजारा अरनव और अकाश से देखा भी नहीं जा रहा था पहले तो उन्हें लगा कि ये सब जो उनके साथ घटा वो कुछ नहीं बलकि भांग का नशा था लेकिन वो दोनों जैसे तैसे रिशी को उठा कर जब अपने होटल तक पहुँचे और वहां के मैनेजर को उन्होंने सब कुछ बताया तो मैनेजर की बात सुनकर वो लोग दंग रह गए उस मैनेजर ने उन्हें बताया कि जिस किले के पास हो थे उस किले में कई साल पहले गाउं के लोग होली मना रहे थे और तभी उनके गाउं पर एक मुगल बादशा ने हमला कर दिया था किले को चारों ओर से घेर कर मुगलों ने उस पूरे किले को आग लगा दी थी उस किले में मौजूद हर एक इंसान की वहीं पर मौत हो गई थी आज भी होली के दिन शाम को कोई भी उस किले के पास से नहीं निकलता कहते हैं वो सारी आत्माएं उस किले के अंदर कैद हो गई है और वहीं पर भटकती रहती है पर हर साल होली के दिन वहाँ भूतों की होली खेली जाती है ये सब सुनकर अर्नव और अकाश के होश ओड़ चुके थे रिशी अब भी भी होश था होटल के मैनेजर ने उसे दिलासा दिया कि अब वो तीनों बिल्कुल सुरक्षित है सुभा होते ही अर्नव, रिशी और अकाश तुरंथ ही आगरा से निकल गए रिशी को उस दिन के बारे में जादा कुछ याद तो नहीं है पर अर्नव और अकाश उस दिन को शायद ही कभी भूल पाएंगे वैसे तो इंडिया में हर फेस्टिवल ही स्पेशल होता है मगर रंगों का तेवहार होली सभी के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेशल होता है तरह तरह की मिठाईयां, धेर सारे रंग और खूब सारी मस्ती मगर बारा साल के रोहन के लिए उसका फेवरिट होली का तेवहार इतना भयानक बन जाएगा, उसने कभी नहीं सोचा था रोहन एक अनात आश्रम में रहता था और होली से कुछ दिन पहले ही उसे एक फैमिली ने आकर अडॉप्ट कर लिया था जब वो रोहन को अपने घर लेकर आये, तो रोहन घर के अंदर जाते जाते रुख गया उसका ध्यान घर के पास वाले गार्डन की तरफ जाने लगा लेकिन तब ही रोहन की नई मौम ने उसे अंदर बुला लिया वो फैमिली रोहन का बहुत अच्छे सध्यान रखने लगी सब ही उसे बहुत प्यार करते थे, मगर सबसे ज़ादा रोहन को उसकी दादी प्यार करती थी मगर उस घर में एक अजीब सी बात थी रोहन पूरे घर में फ्री होकर घूम सकता था पर उसे सेकंड फ्लोर पर जाने की परमिशिन नहीं थी रोहन अक्सर सेकंड फ्लोर की तरफ ही देखता रहता लेकिन जब भी वो उपर आने की कोशश करता, उसकी दादी उसे आकर रोक ले थी होली से एक रात पहले, जब रोहन अपने कमरे में जा रहा था तब वो अचानक ही स्टेरकेस के पास रुका और सेकंड फ्लोर की तरफ देखने लगा घर में सब सोचुके थे और इसलिए वो चुपके से सेकंड फ्लोर पर चला गया उस फ्लोर पर एक कमरा था जिसके दर्वाजे पर एक लाल रंग का ताला लगा हुआ था रोहन ने जैसे ही उस ताले को तोड़ने की कोशिश की तभी उस दर्वाजे पर किसी ने अंदर से नौक किया उसके बाद जो उसने देखा उसके होश उड़ गए उसके पास में एक बच्चा खड़ा था उस बच्चे का नीला रंग था और आंके पूरी तरह सफेद थी वो रोहन को देखकर जोड से चलाया और रोहन के अंदर घुज गया रोहन बही बुरी तरह तड़पने लगा और उसे अजीब से दोरे पढ़ने लगे और तभी उसकी अवास सुनकर उसके मम्मी पापा उपपर आ गए उन्होंने उस उठा कर उसके कमरे में सुला दिया अगली सुभा होली थी मगर रोहन का शरीर बुरी तरह बुखार में तप रहा था रोहन की दादी काड़ा बना कर जैसे ही उसके कमरे में गई वैसे ही रोहन नीन से उठ गया और उन्हें देखकर जोड से चिल्लाने लगा उसका मूँ उस लड़के की तरह नीला पढ़ने लगा और उसकी आँखें सफेध हो गई तभी उसकी दादी डर कर सेकंड फ्लोर की तरफ भागी और वो देखकर हैरान हो गई कि उपर वाले कमरे का दर्वाजा खुला हुआ है रोहन भी अजीब सी आवाजे निकालते हुए दादी के पीछे पीछे उपर चला गया रोहन की आवाजे सुनकर उसके मौम और डैड उपर आये पर जो उन्होंने देखा वो देखकर वो सुन पड़ गए रोहन जमीन पर गिरा पड़ा था और उसे दौरे पड़ रहे थे और रोहन के बगल में रोहन की दादी मरी पड़ी थी रोहन के मौम डैड को कुछ समझ नहीं आया कि सेकंड फ्लोर पर आखिर क्या हुआ है जब कुछ देर बाद रोहन अपने सेंसेज में वापस आया उसने सब को बताया कि उसे उनके घर में एक बच्चे की आत्मा दिखती थी सबसे पहले दिन जब वो घर आया था तो वो उसे गार्डन में दिखा और फिर अकसर सेकंड फ्लोर पर दिखता था वो बच्चा बार बार रोहन को उपपर खेलने के लिए बुलाता था कल रात भी वो उससे बात करने के लिए उसके शरील में घुसा और उसने बताया कि उसकी दादी शैतान की पूजा करती थी और उन्होंने उसको होली के दिन मार डाला था और वो अब रोहन के जरिये अपना बदला लेने आया है यहिस सब सुनकर रोहन के मम्मी पापा शौग्ड थे क्योंकि वो बच्चा जिसकी रोहन बात कर रहा था वो और कोई नहीं बलकि रोहन के मम्मी पापा का पहला बेटा था जो अचानक पांच साल पहले होली के दिन गायब हो गया था उन्होंने उस दिन के बाद अपने घर में अपने पहले बेटे की आत्मा की शांती के लिए हवन कराया और फिर वो रोहन को लेकर हमेशा हमेशा के लिए उस घर से कहीं दूर चले गए मगर आज तक रोहन उस भयानक होली को भूल नहीं पाया है एंड सभी को हमारी तरफ से a very happy होली हमारा चैनल खूनी मंडे जरूर सबस्क्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी कर देना मिलते हैं अगले हफते